बेटा तुम किस जंगल से आए हो और तुमारे मम्मी पापा कहा है आंटी जब मैं बहुत छोटा था तभी मेरे मम्मी पापा नहीं थे मुझे तो जिर्फ मेरी दादी ने पाला था फे तोनों बाति कर के रहे होते ही तभी काला कवा भी हुआ पर आ जाता है फे हे कभी चीची चिडिया को देखता है तो कभी उस बच्चे को अरे कालू भईया आप एसे हमें क्या देख रहे हैं कुछ नहीं बस ऐसे ही ये बच्चा कौन है चीची बेन ये बच्चा ये बोल रहा है कि दूसरी जंगल से आया है बे लोग बाते करकी रहे होते हैं तब ही पेड की एक डाल टोटकर उस बच्चे पर किरने वाली होती है चीची चिडिया उस बच्चे को भईया से हटा देती है और पेड डाल उस पर गिर जाती है अरे इतने मोटी डाल चीची पर हिर गई बेन बेन तुम इंतजार करो मैं किसे को देख कर लाता हूँ तुमारी मदद करने के लिए ये केगर काला पुबा वहां से चला जाता है तब ही वहाँ पर उस बच्चे की दादी आ जाती है अरे टीलू तुम यहाँ पर हो बेटा मैं तुम्हें कपसे ढूंड रही हूँ अरे दादी वो सब छोड़िये अरे ये उनके उपर केसे गिर गया अरे वो सब बात में पूछना दादी जी पेले ही पेड का गुद्दा तो हटायए दादी वे पेड का गुद्दा हटा देती है क्या हुआ तुमारे उपर ये पेड़ की शाखा कैसे गिर गई दादी मैं हापर खड़ा था वो पेड़ की शाखा मुझ पर गिरने वाली थी लेकिन मेरी जगा आंटी आ गई और इन पर गिर गई अरे आपका बहुत भुश्य शुक्रिया आपने मेरे टीडू को बचा लिया इतने में काला कावभी महा आ जाता है अरे आंटी जी ये बताएए ये बच्चा आपको कहां मिला ये किसका बच्चा है अरे बेटा तुम्हें तो पढ़ता है ना अभी दो तीन महीने पेले जब पोर तेस बारिश और तुफान आया था तभी में नदी के पास गई थी पानी बनने बस महीं पर एक अंडा तेरता हुआ आया मैंने वन्डा उठा लिया और फिर उस अंडे में से एक प्यारा सा बच्चा रख ला उसका नाम में ने टीडो रख दिया और वो यहीं बच्चा चीची बेल तुम भी क्या वहीं सोच रही हो जो मैं सोच रहा हूँ काला कव्वा दादी को सारी बात पता देता है